आज की वीडियो बिल्कुल भी स्किप मत करना, वेलकम ना कर कर ये बात मैं पहले बोल रही हूँ। Anyways welcome back to my channel. देखिए, मैंने ये सबसे पहले इसलिए बोला कि आपको वीडियो स्किप नहीं करनी है, ये तो मैं कुछ तैयारी कर रही हूँ। आज हमारा Rahul ias में Orientation day है, तो मैंने डिसाइड किया है सूट पहनने का, जो कि मेरा मन हुआ कि हाँ आज सूट पहन के जाना चाहिए, फर्स्ट डे है, तो बस ऐसे ही रैंडमली मन हुआ तो मैंने ये ड्रेस डिसाइड किया, जो कि जिसका मैं एक लुक दिखा रही हूँ आपको। उसके बाद आप ये देख सकते हैं कि मैं कैसी लग रही हूँ। देखो, ये सब के साथ साथ जो मैं चीज़ें बताऊंगी ना, वो आपके लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होने वाला है। जो आज मैंने सुना वहाँ पे, जो ओरिएंटेशन में उन्होंने जो आज दो घंटे का लेक्चर दिया, गोमा मैम थी, उन्होंने बहुत ही अच्छे से, बहुत ही प्यार से सारी चीज़ें समझाई। मतलब उस दो घंटे में साइकोलॉजिकली उन्होंने इतना स्ट्रांग बना दिया, मेंटली इतना स्ट्रांग बना दिया। देखो, कहीं ना कहीं तो हम भी सोच के ही गए थे, लेकिन एक होता है ना कि साइकोलॉजिकली टीचर्स का पहले ट्रेंड करना वो बहुत ज़्यादा मैटर करता है वो चीज़ें। तो जज बनने की जो प्रक्रिया है वो सारी समझाने के साथ साथ उन्होंने मेंटली इतना स्ट्रांग और इतनी अच्छी स्पीच दी और साथ ही साथ सारी चीज़ें बहुत ही अच्छे तरीके से समझाई कि हाँ, अगर हम Rahul ias पे जाते हैं तो डेफिनेटली वर्थ है, बिल्कुल वर्थ है, आप जज बन के ही निकलेंगे अगर एफर्ट लगाते हैं। तो आज एक चीज़ और मैं इंटरेस्टिंग बता दूं, बहुत दिनों बाद मैंने डिसाइड किया कि मैं दिल्ली की बस के साथ, यानी बस में जाऊंगी कोचिंग। और सबसे बढ़िया चीज़ ये लगी कि मेट्रो में भी आजकल खड़े होकर ही जाना होता है और बस में भी खड़े होकर ही, तो क्यों ना फ्री सेवा ली जाए, क्योंकि हमारे लिए एज अ गर्ल, यानी कि दिल्ली सरकार ने लड़कियों के लिए बस फ्री कर रखी है। तो मैंने सोचा चलो एसी वहाँ पर भी है, एसी बस यहाँ पर भी है, तो क्यों ना, और अच्छी सर्विस है तो बस से जाया जाए, और हो सका तो मैं डेली जाऊँगी। तो आगे मैं बता दूँ कि जो ओरिएंटेशन था, ओरिएंटेशन में उन्होंने क्या कुछ बताया, उसकी वीडियोस भी मैं डालूँगी सारी, जितनी मैं बना पाई मैंने सब, मतलब बहुत फर्स्ट डे बहुत ये नहीं हो रहा था कि हाँ वीडियो बनाना है एंड ऑल, तो जो भी बनाया है वो मैं दिखा रही हूँ। और सबसे इंटरेस्टिंग बात आप लोगों को मैं ये बताऊँ कि मैं एक घंटे पहले पहुँच गई। मतलब लोग होते हैं कि लेट पहुँचते हैं और मैं एक घंटे पहले पहुँची, क्योंकि मैं सोच रही थी कि हाँ हम आज फर्स्ट डे हैं, कुछ भी मिस मिस नहीं करना है, और सुना है यहाँ पे बहुत भीड़ होती है तो आगे बैठना है। इन चक्करों में, मतलब इन सब चक्करों में एक घंटे पहले मैं पहुंची और फिर थोड़ा बहुत वेट किया और उसके बाद मैं फाइनली अंदर गई। मैडम आई और मैडम ने बहुत अच्छी स्पीच दी।
और सबसे बढ़िया बात अब मैं आप लोगों को बता दूं कि देखो, डेली बेसिस पे ये लोग नोट्स बनवाते हैं, ठीक है। और नोट्स में आप मतलब मैम ने इतनी अच्छी बात बताई कि ये नोट्स, किसी बच्चे ने पूछा कि मैडम कौन सी बुक प्रेफर करनी चाहिए या आप कौन सी बुक रेफ़र करते हो, तो मैडम ने कहा हम कोई बुक रेफ़र नहीं कर सकते करते, जो हमारे क्लास नोट्स होते हैं वो इतने ज़्यादा अच्छे होते हैं, इत, मतलब एक पॉइंट भी मिस होने का कहीं से कोई चांस नहीं है। जज से एडवांस लेवल ही पढ़ाएंगे, कम नहीं पढ़ाएंगे। तो मतलब मैडम का ये कहना था कि 10 से 15 बुक टीचर्स एक सब्जेक्ट में 10 से 15 ऑथर की डिफरेंट डिफरेंट बुक पढ़ के तब वो नोट्स लिखवाते हैं, तब वो चीज़ें हमें पढ़ाते हैं। तो सोचो यार कि कितना ज़्यादा एक्सपीरियंस और नॉलेज होगा। सीरियसली ये बहुत अच्छी बात है। तो अगर आप लोगों को भी चाहिए नोट्स, क्योंकि अंदर के नोट्स हैंड रिटन नोट तो कभी नहीं मिल सकते, तो मैं डेली बेसिस पे जो वहाँ लिख कर आऊँगी, जो मुझे पढ़ाया जाएगा, मैं व्लॉग के थ्रू, अपने वीडियो के थ्रू आप लोगों तक शेयर करूँगी। तो आप भी मेरे नोट्स देख के अपने नोट्स बना सकते हैं। जो कोचिंग नहीं अफोर्ड कर सकते उनके लिए ये मैं करूँगी, एक इनिशिएटिव है मेरा, तो आप लोग भी सपोर्ट करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिए और रेगुलर मेरी वीडियोस पूरी देखिए, क्योंकि हर एक वीडियो में आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी। वीडियो के बैकग्राउंड में क्या चल रहा है वो एक व्लॉगिंग टाइप का होता है कि हाँ आप लोग बोर ना हो, सिर्फ पढ़ाई पढ़ाई दिखा दिखा के आप आपके अंदर बोरियत ना लाई जाए, आप इंटरेस्टिंग वे में अच्छे से आप नोट्स भी बनाएं, जो पॉइंट हमें बताया जा रहा है वो चीज़ मैं आपको ऐसे ही बताती रहूँगी। तो जो घर बैठे प्रिपरेशन कर रहे हैं ना, उनकी मैं हेल्प करूँगी अपने चैनल से, इस चैनल से डेफिनेटली हर एक दिन वीडियो लाऊंगी और उसके लिए आपको मेरा चैनल सब्सक्राइब करना पड़ेगा और वीडियो को बिना स्किप किए देखना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप स्किप कर देंगे तो पता नहीं आप कौन सा पार्ट मिस कर देंगे। और उसके बाद आ जाता है, अगर आप लोगों को मेरे से कुछ मैसेज करना है तो ऊपर इंस्टा आईडी मेंशन है, वहाँ पर भी कुछ भी पूछना हो पूछ सकते हैं। तो बस अब वीडियो ख़त्म होने वाली है। जैसे कि मैंने पहले भी कहा कि आप वीडियो स्किप नहीं करेंगे, और हाँ एक चीज़ मेरे लिए भी करेंगे, क्योंकि मैं इतने एफर्ट लगाऊंगी तो आप मेरी वीडियोस को लाइक करें, बिना लाइक करे वीडियो को ना जाएं, और शेयर भी करें जिनको और भी ज़्यादा ज़रूरत हो, जो ऐसे पढ़ना चाहते हैं, क्योंकि नोट्स बहुत ज़्यादा मैटर करते हैं, इनके हैंड रिटन नोट जो क्लासरूम में ये बोलते हैं और हम लिखते हैं तो वो बहुत ज़्यादा मैटर करेंगे करते हैं। तो वो कल से डेफिनेटली स्टार्ट होने वाला है हमारे चैनल पे, तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं कल की वीडियो।